नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि आज भी दुनिया में परंपरा और रीति रिवाज के नाम पर महिलाओं के साथ क्रूरता और घिनौनापन किया जाता है। आज भी महिलाओं को रीति रिवाज के नाम पर कई प्रकार की शारीरिक और मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दुनिया के कुछ ऐसे ही घिनौने और क्रूर रीति रिवाजों के बारे में, जहाँ पर रीति रिवाज के नाम पर महिलाओं का शारीरिक शोषण किया जाता है। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और जानते हैं उन घिनौने रीति रिवाजों के बारे में। नंबर एक, केनिया, घाना और युगांडा में वहाँ की विधवा महिलाओं को इस बात को साबित करना पड़ता है कि उनके पति की मृत्यु उनके कारण से नहीं हुई है, जिसके लिए उन्हें तीन दिन तक अपने मृत पति के शरीर के साथ सोना पड़ता है। अगर बात इतनी हो तो भी ठीक थी, इसके बाद उस महिला को अपने पति के भाइयों के साथ शारीरिक संबंध बनाना पड़ता है, जिस दौरान महिला कई प्रकार के शारीरिक और मानसिक दुखों का सामना करती है। जब महिला ये सब करती है तब महिला को उसके बच्चों से भी मिलने नहीं दिया जाता। नंबर दो, ब्रेस्ट आयरिंग। कैमरून, नाइजीरिया और दक्षिण अफ्रीकी देशों में आज भी लड़कियों के ब्रेस्ट को आयरन किया जाता है। ये ठीक वैसा ही होता है जैसे कपड़ों पर इस्त्री की जाती है, बस फर्क इतना होता है कि इसमें लोहे की जगह पत्थर के औजारों का प्रयोग किया जाता है। इसमें पत्थर के औजारों से लड़कियों के स्तन को दबाया जाता है, जिससे लड़कियों के स्तन ज़्यादा बड़े ना हो। यहाँ के लोगों का ऐसा मानना है कि अगर लड़कियों के स्तन ज़्यादा बड़े होंगे तो कोई भी पुरुष उनकी ओर ज़्यादा आकर्षित होगा, जिस कारण से कोई भी पुरुष उनके लिए गलत भावना रखेगा, जिस कारण से लड़कियों के ब्रेस्ट को प्रेस करके उनके ब्रेस्ट के साइज को छोटा कर दिया जाता है। यहाँ पर लड़कियों की माएँ भी लड़कियों के साथ ऐसा ही करती हैं। नंबर तीन, किर्गिस्तान। किर्गिस्तान में एक बेहद ही वाहियात रिवाज है। इस रिवाज के अनुसार अगर वहाँ पर किसी भी पुरुष को कोई भी महिला पसंद आ जाती है तो वो पुरुष उस महिला का अपहरण करके उसके साथ शादी कर सकता है। बस इसमें शर्त इतनी ही होती है कि उस पुरुष को अपहरण की गई महिला को कम से कम दो से लेकर के तीन दिन तक अपने पास रखना पड़ता है। अगर वो ऐसा कर लेता है तो वो महिला उस पुरुष की हो जाती है। लेकिन वास्तविकता ये है कि अब इस देश में ऐसी शादियां बिल्कुल भी नहीं चलती है। इनमें से ज़्यादातर शादियों में महिलाएं आत्महत्या करके अपने आप को ख़त्म कर लेती हैं। नंबर चार, सुमात्रा की मेनतैवान जनजाति में आज भी महिलाओं के दांतों को छेनी और हथौड़े से तराशा जाता है। और इसमें सबसे आश्चर्य की बात यह है कि जब ऐसा किया जाता है तब महिलाओं को किसी भी प्रकार से कोई भी एनेस्थेसिया नहीं दिया जाता, यानी कि महिलाएं पूरी जागृत अवस्था में होती है जब उनके दांतों को छेनी और हथौड़े से तराशा जाता है। यहाँ के लोगों का ऐसा मानना है कि जिन महिलाओं के दांत नुकीले होते हैं वो महिलाएं देखने में काफ़ी आकर्षक और सुंदर लगती है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि दुनिया के इन बेहद ही घिनौने और विचित्र रीति रिवाजों को बंद करने के लिए आखिरकार लोगों को किस प्रकार से सामने आना होगा, और आप लोग इन रीति रिवाजों के ऊपर क्या कहना चाहते हैं, इस बात को भी कमेंट करके ज़रूर बताएं।